हे माय डियर फॉलोअर्स आप सबकी डिमांड पर रेगुलर पूछा जाता था कि आप इतने बिजी शेड्यूल में घर को कैसे मैनेज करती हैं। तो ये देखिए, इससे रिलेटेड छोटा सा वीडियो शेयर कर रही हूँ कि मैंने अपने घर को क्लीन कैसे किया है। तो सैटरडे का टाइम है, सैटरडे संडे मेरे घर ज़्यादातर छुट्टी होती है क्योंकि हस्बैंड की छुट्टी होती है, बच्चों का स्कूल भी जल्दी रिलीज़ हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने सिर्फ एक मॉप पकड़ा, उसको गीला किया, अच्छे से निचोड़ लिया और जितने भी दीवार होते हैं उन सबको आपको फटाफट इसी तरीके से रगड़ना है क्योंकि इसमें बहुत सारे ऑयल होते हैं, डस्ट होते हैं। मेरे घर में दो बच्चे हैं जिनके लिए वो हमेशा ब्लैक बोर्ड बना हुआ होता है, तो ये गंदगी जो है रेगुलर दिखती है। तो कम से कम सप्ताह में या फिर फिफ्टीन डेज़ में एक बार आपको ये काम करना है। तो कभी भी आप इसके लिए टाइम निकाल सकते हैं क्योंकि अगर आप होम बेकर हैं तो ज़रूरी नहीं कि हर वक्त आपके पास ऑर्डर होता है। अगर आपके पास ज़्यादा ऑर्डर्स हैं तब भी आप एक से दो घंटे का टाइम अपने घर के लिए, अपने आप के लिए ज़रूर निकालें। आ, ये देखिए, मेरा यहाँ पर एक टीवी पैनल है जिसमें एक्रेलिक की शीट लगवाई है मैंने। तो बहुत ही, क्योंकि मैं इंटीरियर डिज़ाइनर हूँ तो मैंने खुद ही अपने घर को डिज़ाइन भी किया है। पूरी डिज़ाइनिंग नहीं हो पाई है क्योंकि दिवाली का समय था तो जल्दी जल्दी काम करवाना था, तो कुछ चीज़ें अभी भी पेंडिंग है। जैसे मैंने सोफ़ा नहीं रखा है अपने घर में, बच्चों को खेलने के लिए प्लेग्राउंड चाहिए होता है और टू बी एच के का फ्लैट है मेरा, तो बहुत बड़ा घर नहीं है, इस वजह से मैंने घर हॉल को काफ़ी खाली छोड़ा है बच्चों के लिए ताकि वो अपना एक जो टाइम पीरियड है वो इसे इंजॉय कर सके। आ, साथ ही कर्टन्स आप चाहें तो चेंज कर सकती हैं वीकली अगर आप चेंज करती हैं। मेरे पास रेगुलर कर्टन्स मैं इस तरीके से चेंज नहीं करती हूँ, मैं महीने दो डेढ़ महीने में कर्टन्स चेंज करती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा ऐसा गंदा नहीं होता है मेरा कर्टन। बच्चे की सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मैनेज करते हैं, मेरे दोनों ही बच्चे बहुत समझदार हैं। घर में मैं प्लांट्स भी रखती हूँ, जैसे यहाँ पर मैंने देखिए बैम्बू प्लांट रखा हुआ था टीवी यूनिट के सामने। मेरा घर में जो है मनी प्लांट जो है वो भी अंदर होता है, छोटी सी बालकनी है, तो ये सब कुछ मैनेज रखना होता है। तो सारी चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान दे करके आपको सेट करना होगा। चादर वगैरह आप क्लीन कर लें, कुर्सियाँ वगैरह आपको क्लीन करनी होगी। फ़ैन हमेशा आपको क्लीन करना ज़रूरी है क्योंकि फ़ैन फ़ैन भी आप इस मॉप से बहुत, ये मॉप जो है बहुत ही पावरफुल चीज़ है, हर लेडी के घर पास होना चाहिए। तो ये बहुत ही बड़ा हथियार है आपकी क्लीनिंग का, तो ज़रूर रखें ये मॉप। बहुत सिंपल सी चीज़ है, बहुत कम रेट में भी मिल जाता है, मीशो में आप ट्राई कर सकते हैं, मैंने तो मीशो से मंगाया था। छोटी छोटी चीज़ों को आपको इस तरीके से छोटे कपड़े से भी रगड़ना हो सकता है, तो थोड़ा सा टाइम देना होता है क्योंकि ये मॉप हमारी काफ़ी हेल्प कर देता है। आ, जैसे छोटे छोटे बॉक्सेस हैं, ये देखिए कुछ कैप्टन अमेरिका और कुछ ऐसे बैम्बू प्लांट्स वगैरह, मेरे पास एक छोटा सा एक्वेरियम है, ये सारी चीज़ें रखी है, तो मैं ऐसे छोटे से कपड़े से उसे क्लीन करती हूँ। एक साइड वाले वॉल पर मैंने इस तरीके से दो गद्दे लगाए हैं और इन दोनों गद्दों को अच्छे से सोफ़ा की तरह मैं मैनेज करके रखती हूँ। बच्चों को बहुत मज़ा आता है, नीचे बेड सोफ़ा जैसा रहता है। अगर कभी घर पे लोग ज़्यादा आते हैं तो ये गद्दा मैं पूरा बिछा देती हूँ, जिससे बहुत अच्छा बेड बन जाता है, तो नीचे सोने में भी एक अलग ही मज़ा होता है। और इस तरीके से मैं उसमें सारे कुशन्स वगैरह अरेंज करके रखती हूँ।
वीकली या हर दस दिन, पंद्रह दिन के डिफरेंस में इसके चादर और इस, ये कुशन कवर्स मैं चेंज करते रहती हूँ, जिससे घर में जो है एक नया लुक भी बना रहता है। मेरा बेटा मेरे साथ साथ एंजॉय कर रहा था, वो रेडी हो चुका था, खेल रहा था, उसे बहुत मज़ा आ रहा था कि मम्मा वीडियो बना रही हो तो उसे बहुत मज़ा आता है ये सब चीज़ देखने में और वो मेरी पूरी बात भी सुनता है, उसे मैं बोलूँ बैठ जाओ तो वो बैठता है, बेटा ये नहीं करना तो वो एकदम रेगुलर मेरे आसपास रहता है तो बहुत ही मज़ा आता है बच्चों के साथ ये काम करें। कई बार बहुत ज़्यादा इरिटेशन भी होता है बच्चों के साथ कभी कभी तकलीफ़ भी होती है, लेकिन करना तो है ही हमें तो वो चीज़ सोच करके अगर आप करेंगे तो पॉजिटिवली तो बहुत मज़ा आएगा। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका मैंने आप सबके साथ शेयर किया है अपने घर को क्लीन रखने का। आखिरी में मैंने पोछा लगा दिया, चादर चेंज कर दिया, चेयर्स वगैरह सब अरेंज कर लिए। तो अब आप देख सकते हैं जो मेरा घर है वो कितना परफेक्टली शाइनिंग लुक में, येस, जिस तरीके का डेकोरेशन मैंने लिया है घर पे, तो लाइट्स वगैरह जो मैंने अरेंज करवाई थी, बहुत ही सुंदर लाइटिंग मेरे घर पे हुई थी। तो बहुत अच्छा लुक मेरे घर का आया था। छोटा सा रूम है, लेकिन मैंने उसे बहुत मैनेज रखने की कोशिश की है। बच्चों के साथ हमेशा कोशिश करती हूँ कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल मैनेज रहें, स्पेशली घर पर कोई गेस्ट आ जाए तो हॉल मेरा बिल्कुल इसी तरीके से सेट होना चाहिए। ये मेरी पूरी कोशिश होती है। इवन मेरे बच्चे भी मेरी हेल्प करते हैं कि मम्मा अगर आपने ये सेट किया है तो हम भी कोशिश करेंगे उसे सेट रखने की। अगर कभी ऐसा होता भी है कि बिखरा हुआ हो तो मेरे बेटा, बड़ा वाला बेटा जो है वो मेरी बहुत हेल्प करता है, फटाफट वो कोशिश करता है कि चीज़ों को अरेंज करने की। तो होप कि आप सबको एक छोटी सी जो टिप्स मैंने शेयर की है वो पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर है तो मुझे ज़रूर बताएं। क्या नाम है तुम्हारा? अक्षु नाम है। क्या कर रहे हो? तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये छोटा सा क्लीनिंग टिप पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर ले मेरे चैनल को। मैं फिर मिलूंगी नए क्लीनिंग टिप्स के साथ। बाय।